Hey guys, welcome to coding Gyan. आज के वीडियो में हम बात करेंगे jQuery HTML के बारे में, which is basically DOM manipulations using jQuery. इस कोर्स की स्टार्टिंग में मैंने आपको jQuery के कुछ एडवांटेजेस बताए थे and one of them was DOM manipulation. First of all हम देखेंगे कि DOM होता क्या है। Document object model, it is a programmatic representation of the web page. आपने कई तरह के वेब पेजेस विजिट किए होंगे और उसके पीछे जो इंटरनल कोड होता है वो एक प्रॉपर एक प्रोग्राम लिखा गया होता है, जिसके विदिन हम देखते हैं एक HTML से स्टार्टिंग होती है। HTML के within head tags, body tags, body tags के विदिन डिव, पैराग्राफ, स्पैन्स, ये सभी मिलके एक ट्री स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम DOM कहते हैं। अब इन्हीं डोम्स में जो टैग्स होते हैं, अगर हम चाहते हैं उनको मैनिपुलेट करना है, मैनिपुलेट इन द सेंस अगर हम चाहते हैं उनका कंटेंट बदलना है या फिर उसमें कुछ ऐड करना है, उसकी कुछ वैल्यू एक्सट्रैक्ट करनी है, तो उसके लिए हम यूज करेंगे DOM manipulation. DOM can be manipulated by various languages like JavaScript, jQuery and Angular. इस वीडियो में हम पर्टिकुलर jQuery के ऊपर फोकस करेंगे कि कैसे हम jQuery की हेल्प से DOM को मैनिपुलेट कर सकते हैं। सो फर्स्ट मेथड है हमारा get method. Get मतलब अगर आप चाहते हैं कि HTML के विदिन आप कुछ get करना चाहते हैं, आप कुछ एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम यूज करेंगे get method. Get के विदिन हम चार मेथड स्टडी करेंगे, that is text, HTML, val and attribute. Val means value. इन चारों मेथड्स को हम एक एक करके स्टडी करेंगे with examples. So let get started. So मैंने अपना एडिटर ओपन कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने एक टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट किया है जिसके अंदर कुछ पैराग्राफ्स हैं, कुछ हेडिंग्स हैं एंड एक बटन है। तो अब मैं चाहती हूँ कि जैसे मैं अपना बटन क्लिक करूँ, मेरे इस बॉडी के अंदर जितना भी कंटेंट है वो डिस्प्ले हो, एक अलर्ट बॉक्स के थ्रू या फिर आप कंसोल में कहीं पे भी उसको डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी स्टाइलिंग दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने दोनों डिव्स को, बटन्स को कुछ स्टाइलिंग दी है। चलिए अब चलते हैं हमारे jQuery के कोड पे। I have opened my script tags, document dot ready, और उसके अंदर मैंने एक फंक्शन ओपन कर लिया, button dot click.
अब बॉडी के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दो डिव क्रिएट किए हैं D1 and D2। अगर मैं वहाँ पे आईडी D1 दूँ तो उसके अंदर मेरा H4 सारे डिव के अंदर जो पैराग्राफ्स हैं और बटन क्लिक, ये चारों विजिबल होंगे। तो मैं आपको D1 की आईडी देके दिखाती हूँ, हैश D1 dot text. अब आपने नॉर्मल टेक्स्ट मेथड लिख दिया तो आपको अब डिस्प्ले भी करवाना है। डिस्प्ले मान लीजिए अगर आपको अलर्ट में करवाना है तो आप टेक्स्ट के अंदर फंक्शन ओपन नहीं कर सकते, आपको इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करवाना होगा पहले। तो जैसे मान लीजिए मैंने ए वेरिएबल लिया और उसके अंदर मेरी वैल्यू स्टोर करवा दी। अब अलर्ट के अंदर मैं इस ए, ए वैल्यू को डिस्प्ले करवाऊंगी। तो जैसे मैंने सेव किया इसको क्लिक में, तो आप देख सकते हैं अलर्ट बॉक्स के अंदर मेरा text, heading and click me, ये तीनों चीज़ें डिस्प्ले हो रही हैं। वही अगर मैं यहाँ पे D2 दे दूँ क्लिक में, तो मेरा जो हेडिंग थी और जो बटन था वो विजिबल नहीं है। तो इस तरीके से आप एक वेरिएबल में स्टोर करवा के अपने टेक्स्ट को गेट कर सकते हैं। अब ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे मैं टेक्स्ट की जगह HTML कर दूँ और इसको सेव कर लेती हूँ। अब जैसे ही मैं क्लिक मी पे क्लिक करूँगी, यहाँ पे कंटेंट के साथ आपको मार्कअप्स भी नज़र आ रहे होंगे। तो HTML का यही फ़ायदा है कि कंटेंट के साथ आप ये पता लगा सकते हैं कि उन पे कौन-कौन से टैग्स लगे हुए हैं। अब जैसे मान लीजिए D2 की जगह यहाँ पे मैं बॉडी कर दूँ, तो आप देख सकते हैं मेरी पूरी बॉडी जो मैंने पूरा कोड लिखा था सब कुछ विजिबल है यहाँ पे। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी यहाँ पे, एक बार बॉडी की जगह पी लिखिए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि सेकंड if के अंदर मैंने यहाँ पे तीन पैराग्राफ्स क्रिएट किए हैं। अब जैसे ही यहाँ पे मैं पी करूँगी और सेव करूँगी क्लिक में, तो आप देख सकते हैं सिर्फ मेरा फर्स्ट पैराग्राफ ही विजिबल है, बाकी के दो क्यों नहीं हुए। तो HTML method की ये एक प्रॉपर्टी है कि जो फर्स्ट मैच्ड एलिमेंट होगा सिर्फ वही विजिबल होगा, बाकी के दो नहीं होंगे।
सो आई होप आपको HTML method और टेक्स्ट मेथड में डिफरेंस समझ आ गया है अच्छे से। अब आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट मेथड की ओर, that is attribute method. This method returns the value of a particular element. अगर आप कोई भी एलिमेंट सेलेक्ट करेंगे उसकी एक वैल्यू रिटर्न करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल जो मेरा डिव वन है उसकी कुछ ना कुछ विड्थ होगी, तो मैं चाहती हूँ कि डिव वन की विड्थ रिटर्न हो, तो उसके लिए यहाँ पे मैं डिव वन की आईडी दूंगी ए डबल टी आर और डबल कोट्स के अंदर मेंशन करूंगी विड्थ। तो जैसे मैंने इसको सेव किया और क्लिक किया, आप देख सकते हैं अनडिफाइंड आ रहा है क्योंकि मैंने कोई पर्टिकुलर वैल्यू असाइन नहीं की डिव वन की। अब अगर यहाँ पे, अम, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एक पैराग्राफ क्रिएट करती हूँ और उसके अंदर एंकर टैग के अंदर आई रोट coding gyaan और उसकी H R E F value set कर दी W W W dot coding gyan dot com और इसको कुछ आईडी दे देते हैं। अब विड्थ की जगह मुझे उसकी एच आर ई एफ की वैल्यू चाहिए, तो मैंने इसको सेव किया, click, so here it is. यहाँ पे डबल ए आएगी। सो यहाँ पे मैंने उसका, अ, जो एड्रेस है वो मैंने गेट कर लिया। So this is attribute method. ये बहुत इजी मेथड्स हैं, इजीली आप लर्न कर सकते हैं इन मेथड्स को। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट मेथड की ओर, that is value method. Value method mostly form elements के लिए यूज़ किया जाता है। फॉर्म में जब भी हम अपना कोई डेटा डालते हैं तो सबमिट बटन क्लिक करने पे वो आप डेटा बाद में चेक कर सकते हैं कि आपने जो इनपुट दिया है वो सही है या नहीं। तो यहाँ पे मैं एक इनपुट बॉक्स क्रिएट करूँगी जिसको मैंने कुछ आईडी दे दी, मान लीजिए आई टू। अब मैं jQuery का कोड लिखूंगी, इसको क्लियर कर लेते हैं। Console dot log My name is, और यहाँ पे आप ऐड करेंगे आ, उसकी आईडी देंगे यहाँ पे, that is I two dot val. मैंने इसको सेव कर लिया है। अब जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक्स वाई जेड नेम दे दिया, क्लिक मी, तो अपना कंसोल ओपन करूँगी मैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं my name is X Y Z. So इस तरीके से आप किसी भी एलिमेंट की वैल्यू एक्सट्रैक्ट करवा सकते हैं using value method. I hope आपको ये चारों method that is get, so इस तरीके से आप किसी भी एलिमेंट की वैल्यू एक्सट्रैक्ट करवा सकते हैं using value method. So guys that was all. I hope आपको ये चारों methods that is text, H T M L and value and attribute ये आपको क्लियर हो गए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए और अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम एच टी एम एल कंटेंट में कुछ ऐड कर सकते हैं using set method. Hey guys, welcome to coding Gyan. आज के वीडियो में हम बात करेंगे jQuery set method के बारे में। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी है तो उसमें मैंने get मेथड के बारे में बात की थी, जिसमें मैंने चार मेथड्स की हेल्प से एच टी एम एल elements के कंटेंट को रिटर्न करवाया था। अब वही चार मेथड्स को मैं set मेथड में यूज करूंगी ताकि मैं एच टी एम एल elements के कंटेंट को एक न्यू वैल्यू दे सकूं। सो चलिए एक एक करके इनको जानते हैं और एग्जाम्पल्स देखेंगे ताकि आपको इनकी वर्किंग समझ आए। So let's get started. So यहाँ पे मैंने एक फॉर्म क्रिएट किया है। इस फॉर्म की हेल्प से मैं आपको वो चारों मेथड्स डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे टेक्स्ट मेथड के बारे में। टेक्स्ट मेथड को हम यूज करते हैं ताकि सिलेक्टेड एलिमेंट के कंटेंट को चेंज कर पाएं। तो इस केस में मैं चाहती हूँ जैसे ही मैं सबमिट बटन क्लिक करूँ, मेरा जो ये पैराग्राफ है यहाँ पे thank you लिखा आ जाए। सो, सबसे पहले मैं आपको इसकी बॉडी दिखाती हूँ। बॉडी के अंदर मैंने एक टेबल के अंदर एक फॉर्म क्रिएट किया है और इसकी स्टाइलिंग की है। चलिए अब jQuery का कोड लिखते हैं। मैंने अपने स्क्रिप्ट टैग्स ओपन किए।
तो बटन को क्लिक करने से मेरा फंक्शन ओपन होगा। तो बॉडी के अंदर देखते हैं कि मैंने पैराग्राफ को क्या आईडी दी थी। P2 hash P two dot text. अब हमें जो न्यू वैल्यू देनी है उसको हम डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे, थैंक यू, सेमीकॉलन के साथ इसको एंड कर देना है। अब जैसे ही मैंने इसको सेव किया, सबमिट बटन को क्लिक किया, आप देख सकते हैं जो मेरा टेक्स्ट था वो थैंक यू में कन्वर्ट हो गया। इसी तरी-, तरीके से अगर मैं चाहती हूँ इसके ऊपर मैं कुछ इफेक्ट अप्लाई करूँ, मान लीजिए मैंने इसको अंडरलाइन करना है, तो अंडरलाइन हम टेक्स्ट मेथड से नहीं कर सकते, उसके लिए मुझे एच टी एम एल लगाना पड़ेगा, क्योंकि एच टी एम एल के अंदर हम जो मार्कअप्स हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेम आईडी दूंगी, dot H T M L. Underline करने के लिए हम यू टैग का यूज़ करेंगे और इसको डबल कोट्स में ले लीजिए। इसके अंदर अपना जो कंटेंट है वो मेंशन करिए, सेव। अब जैसे ही मैं क्लिक करूंगी सबमिट, मेरा जो टेक्स्ट है वो अंडरलाइन भी हो गया और चेंज भी हो गया। सो आई थिंक आपको टेक्स्ट और एच टी एम एल में डिफरेंस समझ आ गया है कि कैसे हम एक उसको न्यू वैल्यू सेट कर सकते हैं और उसके ऊपर कुछ इफेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट मेथड के बारे में, that is value. Value method की हेल्प से हम जो भी इनपुट बॉक्सेस हैं या फिर सिलेक्ट एलिमेंट्स हैं उनको एक वैल्यू सेट कर सकते हैं। जैसे अगर मैं चाहती हूँ कि पेज को रिफ्रेश करने पे जो इनपुट बॉक्सेस हैं उनमें बाय डिफ़ॉल्ट कोई वैल्यू लिखी आए, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगी वैल मेथड। तो सबसे पहले इन दोनों इनपुट बॉक्सेस की आईडीज़ देख लेते हैं। पहले इनपुट बॉक्स की आईडी है I one और दूसरे की आई टू। तो यहाँ पे I one dot well, जैसे एक्स वाई जेड मैंने नाम दे दिया, यहाँ पे क्लास ये थी ट्वेल्थ और इसको सेव कर लिया। तो आप देख सकते हैं रिफ्रेश करने पे बाय डिफ़ॉल्ट मेरी दोनों वैल्यूज़ लिखी आ रही हैं। सो, अब हम बात करेंगे हमारे लास्ट मेथड के बारे में that is attribute method. Attribute method हम तब यूज़ करते हैं जब हमें किसी भी एलिमेंट की कोई प्रॉपर्टी चेंज करनी हो। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहती हूँ जैसे ही मैं सबमिट बटन क्लिक करूँ जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसका कलर येलो हो जाए। तो उसके लिए मैंने एक अलग आईडी बना ली जिसमें मैंने इस पैराग्राफ का कलर येलो कर दिया। तो हम इस आईडी को एट्रीब्यूट में इंक्लूड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आईडी दी P one dot attribute ID keyword comma और जो हमने न्यू आईडी बनाई है उसका नाम। इसको सेव कर लेते हैं, सबमिट। तो आप देख सकते हैं कलर मेरा येलो हो गया। इसी तरीके से आप एट्रीब्यूट में कुछ और प्रॉपर्टीज भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आपको एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज डालनी है तो उसके लिए आपको कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करना होगा। मैं आपको एक बार मल्टीपल प्रॉपर्टीज यूज़ करके दिखाती हूँ। कर्ली ब्रेसेस ओपन करेंगे, ID colon new, next property के लिए हम कॉमा डालेंगे। अब मान लीजिए मैं टाइटल देना चाहती हूँ इसे फॉर्म, तो मैंने इसको सेव कर लिया, सबमिट। तो इसका टाइटल भी आपको मैं दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आप एट्रीब्यूट मेथड का यूज़ कर सकते हैं किसी भी प्रॉपर्टी को चेंज करने के लिए। सो आई होप आपको ये चारों मेथड्स क्लियर हो गए हैं। आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हम इन चारों मेथड्स की हेल्प से किसी भी एलिमेंट के कंटेंट को एक न्यू वैल्यू दे सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे how to add elements using jQuery. jQuery में कुछ प्रीडिफाइंड मेथड्स हैं जिनकी मदद से हम HTML कंटेंट में कुछ न्यू एलिमेंट्स और कंटेंट्स ऐड कर सकते हैं। There are basically four methods that are append, prepend, after and before. इन चारों मेथड्स के बारे में हम आज की इस वीडियो में स्टडी करेंगे। सो, पहले मैं आपको ब्रीफ में इनके बारे में बताऊंगी, फिर जब हम एग्जाम्पल्स करेंगे आपको इनका मतलब अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सो, अपेंड का मतलब है टेक्स्ट को एंड में ऐड करना। प्रीपेंड का मतलब बिगिनिंग में टेक्स्ट को ऐड करना। आफ्टर और बिफोर हम यूज करते हैं जब हम किसी पर्टिकुलर एलिमेंट के बाद हमने उसको ऐड करना है। वो एंड में भी हो सकता है, मिडल में भी हो सकता है, कहीं पे भी हम उस कंटेंट को ऐड कर सकते हैं। सो, चलिए अब इनकी एग्जांपल्स की ओर बढ़ते हैं।
मैंने अपना एडिटर ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो एग्जाम्पल्स ली हैं। एक लिस्ट तैयार की है, एक बटन बनाया है जिसको मैंने आईडी B1 दी है, दो पैराग्राफ्स हैं और एक और बटन है जिसको मैंने आईडी B2 दे दी। अब हम jQuery का यूज़ करेंगे ताकि हम एलिमेंट्स को ऐड कर सकें। स्क्रिप्ट टैग्स ओपन कर लेते हैं। सो गाइज, अब मैं चाहती हूँ कि जो मेरी ये अनऑर्डर्ड लिस्ट है इसके एंड में मैं एक और न्यू लिस्ट ऐड कर दूँ, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगी अपेंड मेथड। यहाँ पे मैं बटन की आईडी दूंगी, तो ऐड लिस्ट की बटन की आईडी है B one, hash B one dot click. यहाँ पे आप मेंशन करेंगे कि कहाँ पे आप उस कंटेंट को ऐड कर रहे हो। तो ये मेरी अनऑर्डर्ड लिस्ट है, तो यहाँ पे मैं टैग दूंगी ul dot append. अब आप देखिए कि आपको कौन सा टेक्स्ट ऐड करना है। अगर आपको सिंपली एक लाइन ऐड करनी है तो उसको आप सिंपली एक टेक्स्ट मेंशन कर सकते हैं, जैसे न्यू टेक्स्ट। मैं इसको क्लिक करती हूँ तो आप देख सकते हैं मेरा सिंपली एक टेक्स्ट ऐड हो गया अनऑर्डर्ड लिस्ट में। लेकिन अगर आप इसको एज अ लिस्ट देखना चाहते हो तो यहाँ पे आप लिस्ट टैग्स का भी यूज कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप मेरा अपडेटेड कंटेंट देख सकते हैं। चलिए अब यही मेथड हम पैराग्राफ्स के ऊपर भी अप्लाई करके देखते हैं। मैं चाहती हूँ कि इन दोनों पैराग्राफ्स के एंड में मेरा कुछ कंटेंट ऐड हो जाए, तो यहाँ पे मैं ऐड पैराग्राफ बटन की आईडी दूंगी जो है बी टू डॉट क्लिक। तो यहाँ पे मुझे पैराग्राफ्स के बाद कंटेंट ऐड करना है, तो tag P dot append, this is new paragraph. मैंने इसको सेव कर लिया।
अब देखिए जैसे मैंने क्लिक किया तो दोनों पैराग्राफ्स के एंड में मेरा ये कंटेंट ऐड हो गया। आप यहाँ पे अपडेटेड कंटेंट भी देख सकते हैं। So guys this was append method. आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हम अपेंड मेथड की हेल्प से किसी भी कंटेंट के एंड में कुछ ना कुछ ऐड कर सकते हैं। अब वही अगर मैं अपेंड की जगह प्रीपेंड कर दूं दोनों जगह, मैंने इसको सेव कर लिया, ऐड लिस्ट, तो मेरा जो न्यू लिस्ट थी वो इस लिस्ट के बिगिनिंग में ऐड हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। वैसे ही ऐड पैराग्राफ, तो इन दोनों पैराग्राफ्स के बिगिनिंग में मेरा जो न्यू टेक्स्ट था वो ऐड हो गया। अब हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट मेथड्स के बारे में, that is after and before method. ये दोनों मेथड अपेंड और प्रीपेंड की तरह ही है, बहुत मामूली सा डिफरेंस है। आपने देखा कि जैसे ही मैंने अपेंड और प्रीपेंड यूज़ किया, जो मेरा टेक्स्ट था वो इस टेक्स्ट के साथ कंकैटिनेट हो रहा था। लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि जो मेरा टेक्स्ट है वो इस पैराग्राफ के बाद या फिर उसके पहले अपीयर हो, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगी आफ्टर बिफोर मेथड। अब मैं दोनों पैराग्राफ्स को आईडी दूंगी P1 and P2। अब मैं चाहती हूँ कि जो ये टेक्स्ट है, दिस इज न्यू पैराग्राफ, ये मेरे पहले पैराग्राफ के बाद अपीयर हो, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगी आफ्टर। जैसे ही मैंने ऐड पैराग्राफ किया, आप देख रहे हैं कि जो मेरा टेक्स्ट है अब इस पैराग्राफ के बाद अपीयर हो रहा है। अब अगर यहाँ पे मैं आफ्टर की जगह अपेंड कर दूं तो देखिए मेरा जो टेक्स्ट था वो कंकैटिनेट हो गया। तो ये माइनर डिफरेंस है जो आपको आफ्टर और अपेंड में देखने को मिलेगा। चलिए अब बिफोर मेथड ट्राई करके देखते हैं। मैं चाहती हूँ जो ये टेक्स्ट है अब इस पैराग्राफ के पहले अपीयर हो। मैंने इसको सेव कर लिया। You can see the difference. So guys, ये थे चार मेथड्स jQuery के जो हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट को, कंटेंट को ऐड करने के लिए। आई होप आपको ये चारों मेथड्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं। हम बात करेंगे jQuery remove method के बारे में। As the name suggest, remove method हम तब यूज़ करते हैं जब हमें किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को रिमूव करना हो। It removes the selected element and its child elements. अगर उस सिलेक्टेड एलिमेंट के कुछ चाइल्ड एलिमेंट्स भी हैं तो ये मेथड उन एलिमेंट्स को भी रिमूव कर देगा। ये मेथड ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सो इसकी हम डायरेक्ट एग्जाम्पल्स पे जाएंगे, दो तीन एग्जाम्पल्स ट्राई करके देखेंगे ताकि हमें इसकी वर्किंग समझ आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल ली है। इस एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको चार मेथड सिखाऊंगी कि किस तरह हम रिमूव मेथड का यूज़ कर सकते हैं।
अब मैं मेथड नंबर वन पे आऊँगी। इस मेथड में जैसे ही मैं Remove लिस्ट या फिर Remove पैराग्राफ करूँगी तो ये मेरी लिस्ट और पैराग्राफ्स Remove हो जाएंगे। मैं आपको करके दिखाती हूँ। डॉक्यूमेंट डॉट रेडी। अब यहाँ पे हम Remove लिस्ट बटन की आईडी देंगे, तो यहाँ पे मैंने आईडी दी है B one. Dot click, button click करने पे फंक्शन ओपन करेंगे और अब हमें ये लिस्ट Remove करनी है, तो मैंने लिस्ट डाली है अनऑर्डर्ड लिस्ट में। आप चाहे तो क्लास भी दे सकते हैं, लेकिन क्लास नहीं देंगे क्योंकि मैंने यहाँ पे पैराग्राफ्स को भी सेम क्लास दी है, तो हम यूएल लिखेंगे डॉट Remove. मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ। सेम चीज़ हम पैराग्राफ्स के साथ करके देखते हैं। अब Remove पैराग्राफ्स की आईडी है बी टू, तो यहाँ पे बी टू डॉट क्लिक, यहाँ पे हम देंगे पी। मैंने इसको सेव कर लिया है। अब जैसे ही मैं Remove लिस्ट करूँगी, मेरी लिस्ट Remove हो चुकी है। Remove पैराग्राफ करने पे भी मेरे पैराग्राफ्स Remove हो गए। तो ये था मेथड नंबर वन कि कैसे हम सिंपली एक मेथड यूज़ करके एक पर्टिकुलर सिलेक्टेड एलिमेंट को Remove कर सकते हैं। अब हम आएंगे मेथड नंबर टू पे। मेथड नंबर टू में मैं Remove मेथड में एक पैरामीटर का यूज़ करूंगी। जैसे मान लीजिए इस लिस्ट को मैंने क्लास दी हुई है टेस्ट। मैं चाहती हूँ कि ये लिस्ट मेरी Remove हो जाए यूजिंग क्लास। तो यहाँ पे Remove में डबल कोट्स के अंदर मैं लिखूंगी डॉट टेस्ट। मैंने इसको सेव कर लिया। Remove लिस्ट, आप देख सकते हैं मेरी ये लिस्ट वाला कॉलम Remove हो गया। अब आप सोचेंगे कि मैंने क्लास तो इसको भी दी थी, पैराग्राफ्स को सेम क्लास दी थी, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पे मैंने सिलेक्टर यूएल चूज किया है। अगर आप यहाँ पे डॉट टेस्ट लिखते और यहाँ पे बिना कोई पैरामीटर दिए इसको सेव कर लेते। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया, इस क्लास के अंदर जो भी कंटेंट था वो सब रिमूव हो गया। जैसे टेक्स्ट क्लास के अंदर मैंने बटन्स डाले थे और पैराग्राफ्स डाले थे और लिस्ट थी। आप देख सकते हैं कि सब चीज़ें, सब एलिमेंट्स रिमूव हो चुके हैं। इस तरीके से आप पर्टिकुलर एक क्लास चूज करके उसको रिमूव कर सकते हैं। चलिए अब हम आते हैं मेथड नंबर थ्री पे। इस मेथड के अकॉर्डिंग मैं रिमूव मेथड के अंदर मल्टीपल क्लासेस भी दे सकती हूँ यूजिंग कॉमा। जैसे मैं यहाँ पे दो क्लासेस क्रिएट कर लेती हूँ, वेलकम, और इसको मैंने क्लास दे दी डेमो। एक और पैराग्राफ क्रिएट करती हूँ, डेमो वन। अब मुझे ये दोनों क्लासेस एक साथ रिमूव करनी है, तो मैं चाहती हूँ रिमूव पैराग्राफ क्लिक करने पे ये दोनों क्लासेस रिमूव हो जाएं। तो लिखूंगी dot demo comma dot demo one. मैंने इसको सेव कर लिया। अब जैसे ही मैं रिमूव पैराग्राफ पे क्लिक करूंगी ये दोनों क्लासेस रिमूव हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि कैसे हम मल्टीपल क्लासेस का यूज करके एक साथ मल्टीपल क्लासेस को रिमूव कर सकते हैं। अब लास्ट है हमारा मेथड नंबर फोर। इस मेथड में हम एक एग्जाम्पल करके देखेंगे जिसमें मैं आपको रिमूव और डिटैच मेथड में डिफरेंस समझाऊंगी। डिटैच मेथड हमने अब तक नहीं किया, लेकिन इस एग्जाम्पल के बाद आपको डिटैच मेथड भी क्लियर हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए मैं ये सारा रिमूव कर लेती हूँ। अब लास्ट है हमारा मेथड नंबर फोर, जिसमें मैं आपको एक एग्जाम्पल करवाऊंगी। इस एग्जाम्पल में हम अपेंड और रिमूव दोनों एक साथ यूज़ करेंगे। तो इस एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग जैसे ही मैं ये पैराग्राफ रिमूव करूंगी वो मेरे लिस्ट में जाके अपेंड हो जाएगा। चलिए देखते हैं कि ये कैसे परफॉर्म करना है। तो यहाँ पे मैं रिमूव पैराग्राफ पे क्लिक करके इस पैराग्राफ को ऐड करना चाहती हूँ। तो सेकंड बटन की आईडी देंगे डॉट क्लिक। अब हमें अपेंड कहाँ करना है, लिस्ट के अंदर। तो यहाँ पे ul dot append. Append तभी होगा जब पहले हम उसको रिमूव करेंगे। तो मैं चाहती हूँ पहला पैराग्राफ रिमूव हो, डॉट रिमूव।
मैंने इसको सेव कर लिया, यहाँ पे ब्रैकेट। अब जैसे ही मैं Remove पैराग्राफ करूंगी, आप देख सकते हैं कि मेरा जो पैराग्राफ था वो लिस्ट में ऐड हो गया। इस तरीके से आप Remove मेथड के साथ मल्टीपल मेथड्स यूज कर सकते हैं। So guys, that was all about Remove method. अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, और अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you. Empty, detach and remove method के बारे में। ये तीनों मेथड्स jQuery के मेथड्स हैं जिनका यूज हम करते हैं HTML कंटेंट में किसी एलिमेंट को Remove करवाने के लिए। आपको इनकी वर्किंग कुछ हद तक सेम लगेगी, लेकिन इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। सो, चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे what is empty and detach methods. So empty method, it removes all the content and child nodes from the selected element. जो भी आप अपना एलिमेंट सेलेक्ट करोगे उसके विद इन जो चाइल्ड नोड्स होंगे उनको Remove करेगा। जैसे इस एग्जाम्पल में मान लीजिए ये एक डिव है, अ, मैं आपको इसका बॉडी दिखाती हूँ। इस बॉडी के अंदर मैंने एक डिव बनाया है जिसके अंदर तीन पैराग्राफ्स हैं और एक बटन है। मैंने डिव को सिलेक्ट किया ताकि मैं इसको एम्प्टी कर सकूं। सो पूरा का पूरा डिव नहीं Remove होगा, बल्कि उसके विद इन जो कंटेंट है, उसके जो चाइल्ड नोड्स हैं वो Remove होंगे। चलिए करके देखते हैं। स्क्रिप्ट टैग्स के अंदर मैं अपना jQuery का कोड लिखूंगी। सबसे पहले बटन की आईडी देंगे, डॉट क्लिक। अब मेरा जो सिलेक्टेड एलिमेंट है वो है div डॉट एम्प्टी। मैंने इसको एम्प्टी करना है। मैंने इसको सेव कर लिया। अब जैसे ही मैं बटन क्लिक करूंगी, आप देख सकते हैं मेरा डिव Remove नहीं हुआ, बल्कि उसके विद इन जो चाइल्ड नोड्स थे वो Remove हो गए। सो, ये था एम्प्टी मेथड जिससे हम एलिमेंट्स को Remove कर सकते हैं। अगला मेथड है डिटैच मेथड। इसको भी करके देखते हैं। मैं पेज को रिफ्रेश करती हूँ। अब एम्प्टी की जगह मैं डिटैच लिखती हूँ। मैंने इसको सेव कर लिया। क्लिक है। आप देख सकते हैं मेरा जो सिलेक्टेड एलिमेंट डिव था वो एज इट इज पूरा का पूरा Remove हो गया। As the definition says, removes the selected elements but keeps the data and the events. इसके बारे में मैं आपको अगले एग्जाम्पल में बताऊंगी कि कैसे हम डेटा और इवेंट्स को मेंटेन करके रख सकते हैं। ये डिटैच मेथड आपको Remove मेथड की तरह ही लग रहा होगा, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में समझाया था।
लेकिन डिटैच और Remove में बहुत डिफरेंस है। सो, जो हमारा अगला पार्ट है वो इसी पे है, difference between detach and remove. So यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल ली है। इस एग्जांपल में मैं आपको पहले इसकी बॉडी दिखाती हूँ। मैंने एक डिव क्रिएट किया जिसके अंदर तीन पैराग्राफ्स हैं और दो बटन। एक बटन के थ्रू हम डिटैच करेंगे और दूसरे बटन के थ्रू Remove. अब यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल ली है जिसकी बॉडी मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने एक डिव क्रिएट किया और उसके अंदर तीन पैराग्राफ्स और दो बटन हैं जिसके थ्रू एक से हम डिटैच करेंगे और दूसरे से Remove. इन बटन्स को मैंने कुछ CSS प्रॉपर्टी भी दी है, मतलब क्लिक करने पे इनका जो बैकग्राउंड कलर है वो प्लम हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो इनका बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है। अब जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था कि डिटैच में सिलेक्टेड एलिमेंट तो Remove होगा और लेकिन साथ में जो इवेंट्स और डेटा होता है वो मेंटेन रहता है। तो इसका मतलब जो ये मैंने बैकग्राउंड प्रॉपर्टी लगाई है ये भी मेंटेन रहेगी, ऑफ कोर्स रहेगी, लेकिन वही चीज़ Remove में हम अगर करें तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। Remove में एक बार Remove हो जाने पे वो डेटा और इवेंट्स मेंटेन नहीं रहेंगे। चलिए करके देखते हैं। सो, पहला पैराग्राफ जो है हमारा उसकी आईडी P1 है, तो हम P1 से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमने लिखना है कि कहाँ पे हम उस कंटेंट को अपेंड करवाएंगे। अपेंड P1 को हमने डिटैच किया। डिटैच करवाने के बाद वो हमारी बॉडी में जाके अपेंड हो जाएगा। अब यही कोड, सॉरी हमने बटन को क्लिक तो किया नहीं, मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ और सेम कोड हम Remove के लिए करेंगे।
पैराग्राफ टू और बटन टू। मैंने इसको सेव कर लिया। अब देखिए मैंने इसको डिटैच किया तो फर्स्ट पैराग्राफ मेरा रिमूव हो गया। देखते हैं इसकी CSS प्रॉपर्टी मेंटेन है कि नहीं। तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है। वैसे ही मैंने किया सेकंड पैराग्राफ को रिमूव, लेकिन आप देख सकते हैं क्लिक करने पे इसका बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं हो रहा। तो ये है डिफरेंस डिटैच और रिमूव में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला पार्ट है how to restore content using detach method. तो यहाँ पे आप दो पैराग्राफ्स देख सकते हैं और दो बटन्स। अब हमारा जो काम होगा वो होगा कि क्लिक करने पे इन दोनों पैराग्राफ्स को रिमूव करना है, डिटैच करना है और रिस्टोर करने से हम इनको वापस लेके आ सकते हैं। देखते हैं कैसे कर सकते हैं हम इसको। तो बटन को क्लिक करेंगे, यहाँ पे इसको मैं आईडी दे देती हूँ B two dot click P dot detach. ये तो हो गया डिटैच। अब रिमूव के लिए कोड लिखेंगे। तो यहाँ पे बटन की आईडी देंगे बी वन डॉट क्लिक। अब हमें रिस्टोर करवाने के लिए प्रीपेंड मेथड का यूज़ करना होगा। तो प्रीपेंड कहाँ करवाना है? बॉडी के अंदर, डॉट प्रीपेंड। लेकिन हमारा काम यहाँ पे ख़त्म नहीं होता। हमने ये देखना है कि हमने किसको प्रीपेंड करवाना है। हमने जो डिटैच हुए पैराग्राफ्स हैं उनको वापस रिस्टोर करवाना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे जिनको आप डॉक्यूमेंट के अंदर डिक्लेयर करोगे और यहाँ पे प्रीपेंड के अंदर यूज़ करोगे। इससे हमारे जो डिटैच हुए पैराग्राफ्स हैं वो रिस्टोर हो जाएँगे। मैंने इसको सेव कर लिया।
क्लिक, डिटैच हो गए। रीस्टोर करने पे आप देख सकते हैं मेरा कंटेंट वापस रीस्टोर हो रहा है। आप देख रहे होंगे कि जो पैराग्राफ्स हैं वो मेरे हेडिंग के पहले आ रहे हैं। इसका रीज़न आपको पता ही है क्योंकि मैंने इनको प्रीपेंड करवाया था बॉडी के अंदर, तो ये दोनों मेरे स्टार्टिंग में नज़र आएंगे। सो I guess आपको समझ आ गया है कि कैसे हम कंटेंट को रिस्टोर करवा सकते हैं। आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे remove attribute and remove property methods के बारे में। चलिए सबसे पहले बात करेंगे remove एट्रीब्यूट मेथड के बारे में। आपको पहले पता होना चाहिए कि एट्रीब्यूट होता क्या है। सो गाइस, जब भी हम कोई ना कोई एलिमेंट लेते हैं तो कभी ना कभी आपने उनको आईडी दी होगी, क्लासेस दी होंगी या फिर स्टाइल्स दिए होंगे, तो इनको हम बोलते हैं एट्रीब्यूट्स। आप अगर फॉर्म लेते हैं तो फॉर्म में कई कई बार आपने वैल्यू आप उसको असाइन की होगी, तो वो भी एक एट्रीब्यूट है। सो, अब हमारा टास्क क्या होगा कि इन एट्रीब्यूट्स को रिमूव करना है। इनकी स्टाइलिंग भी देख लेते हैं। With respect to their IDs मैंने उनको कुछ कलर्स और फॉन्ट साइज असाइन कर दिए हैं। अब आते हैं हमारे jQuery के कोड की तरफ। अब मैं यहाँ पे मेरा फर्स्ट पैराग्राफ सेलेक्ट करूँगी। इसको सिलेक्ट करने पे मैं चाहती हूँ इसके एट्रीब्यूट्स रिमूव हो जाएं। तो चलिए देखते हैं इनके एट्रीब्यूट्स क्या-क्या हैं। आईडी P1 है और P1 में कलर दिया हुआ है और फॉन्ट साइज। सबसे पहले हम लिखेंगे बटन को क्लिक करना है। उसके बाद हमारा सिलेक्टेड एलिमेंट यहाँ पे P1 है डॉट remove एट्रीब्यूट। अब इसमें पैरामीटर क्या देंगे जो हमने रिमूव करना है। जैसे यहाँ पे आईडी रिमूव करनी है तो हम लिखेंगे आईडी डबल कोट्स के अंदर। मैंने इसको सेव कर लिया, इसको रन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं फॉन्ट कलर, सॉरी कलर भी चेंज हो गया और उसका फॉन्ट साइज भी। अब यहाँ पे मैंने एक इनपुट बॉक्स भी लिया है जिसके अंदर वैल्यू है एक्स वाई जेड। अब हम कर, क्या करेंगे, इस इनपुट बॉक्स के वैल्यू एट्रीब्यूट को रिमूव करेंगे। तो हमारा सिलेक्टेड एलिमेंट होगा इनपुट और रिमूव क्या करना है, वैल्यू।
मेरी वैल्यू Remove हो गई। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि हमें एक से ज़्यादा अगर एट्रीब्यूट्स Remove करने हैं तब क्या करेंगे। जैसे यहाँ पे इस पैराग्राफ पे मैंने दो एट्रीब्यूट्स लिए हैं, एक style and another one is class. Class में मैंने इसको ब्लू कलर असाइन किया है। तो अब हम स्टाइल और क्लास दोनों को Remove करेंगे पी एलिमेंट से। तो हम लिखेंगे स्टाइल स्पेस क्लास। मैंने इसको सेव कर लिया। तो अब देख सकते हैं कलर और बॉर्डर, जो स्टाइल में मैंने बॉर्डर दिया था वो दोनों चीज़ें Remove हो गई। सो I guess आपको Remove Remove एट्रीब्यूट मेथड समझ आ गया होगा कि कैसे हम मल्टीपल एट्रीब्यूट्स या फिर सिंगल एट्रीब्यूट्स Remove कर सकते हैं। सो, अब आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट मेथड की ओर, that is remove property method. It removes the property set by prop method. अगर आप किसी भी एलिमेंट को कोई प्रॉपर्टी असाइन कर रहे हैं तो उसको Remove करने के लिए हम Remove प्रॉपर्टी मेथड का यूज करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक डिव एलिमेंट क्रिएट किया है जिसको मैंने क्लास दी है बॉर्डर्स, और साथ में एक बटन बनाया है जिसको मैंने आईडी दी है btn1। अब सबसे पहले हम एक प्रॉपर्टी क्रिएट करेंगे। पहले हम बटन को क्लिक करेंगे, btn1 dot click. अब प्रॉपर्टी क्रिएट करने के लिए मुझे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। मान लीजिए मैंने x variable बनाया है और उसके अंदर जिसकी प्रॉपर्टी मुझे बनानी है उस एलिमेंट का नाम दूंगी div। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हमें प्रॉपर्टी बनानी है तो x dot prop और मैंने प्रॉपर्टी बना दी कलर। कलर हम उसको कोई भी ग्रीन असाइन, जैसे मैंने ग्रीन असाइन कर दिया। अब हम करेंगे उसको अपेंड ताकि हमें पता चले कि हमारी प्रॉपर्टी क्या असाइन हुई है। तो डबल कोट्स में द वैल्यू is, append करने के लिए हम कंकैटिनेशन का यूज करेंगे, then x dot prop colour की वैल्यू हम डिस्प्ले करवाएंगे। मैंने इसको सेव कर लिया। एक बार हम देखते हैं कि हमारी प्रॉपर्टी ऐड हुई है कि नहीं। सो, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं द वैल्यू इज ग्रीन। जो कलर की वैल्यू थी वो एज इट इज यहाँ पे प्रिंट हो गई। अब इस प्रॉपर्टी को हमने Remove करना है तो मैं लिखूंगी x dot remove property, कौन सी प्रॉपर्टी, कलर।
फिर से इस लाइन को कॉपी करेंगे और वैल्यू प्रिंट करवाएँगे कि न्यू वैल्यू क्या है। मैंने इसको सेव कर लिया। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले वैल्यू ग्रीन थी, उसके बाद वैल्यू हमारी अनडिफाइंड शो हो रही है। तो इस इस तरीके से आप किसी भी प्रॉपर्टी को जो आप असाइन कर रहे हैं, जितनी भी आप प्रॉपर्टीज ऐड कर रहे हैं, उनको एक एक करके रिमूव कर सकते हैं using remove property method. Hey guys, welcome to coding Gyan. आज की वीडियो में हम बात करेंगे jQuery CSS classes के बारे में। jQuery में अगर आपको CSS को मैनिपुलेट करना है तब आप यूज़ करेंगे CSS classes का। और इन CSS classes में मेन तीन मेथड्स हैं जो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, that are add class, remove class and toggle class. Add class हम तब यूज़ करते हैं जब हमें किसी भी सिलेक्टेड एलिमेंट में कुछ ना कुछ क्लास ऐड करनी हो, तब हम यूज़ करेंगे ऐड क्लास का। सिमिलरली remove क्लास तब यूज़ होगी जब एक सिलेक्टेड एलिमेंट में से एक क्लास रिमूव करनी हो। और रही बात टॉगल क्लास की, टॉगल क्लास दोनों की तरह बिहेव करता है। वो क्लास को ऐड भी कर सकता है और रिमूव भी कर सकता है using only one method, that is toggle class. So चलिए अब इनकी एग्जांपल्स की तरफ जाते हैं, एक एक करके इनको समझ। चलिए सबसे पहले बात करते हैं ऐड क्लास मेथड के बारे में। ऐड क्लास में मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल ली है, मैं आपको इसकी बॉडी भी दिखाती हूँ। बॉडी के अंदर मैंने दो पैराग्राफ्स लिए हैं और एक बटन जिसको मैंने आईडी दी है बी वन। यहाँ पे मैंने कुछ क्लासेस भी क्रिएट की हैं, इनको हम एक एक करके हमारे सिलेक्टेड एलिमेंट के साथ ऐड करेंगे। चलिए अब बढ़ते हैं हमारी jQuery की कोड की तरफ। यहाँ पे हम तीन स्टेप्स फॉलो करेंगे। पहला स्टेप होगा कि कैसे हम सिंगल क्लास को ऐड कर सकते हैं, दूसरा होगा add multiple classes and third one is add using function. सबसे पहले हम सिंगल क्लास कैसे ऐड करते हैं वो देखते हैं। सो, यहाँ पे हम कोई भी एक एलिमेंट ले लेंगे, मैंने यहाँ पे पी लिया है और उनमें क्लास को ऐड करेंगे। यहाँ पे आप कोई भी क्लास ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने ले लिया बॉर्डर्स। आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप क्लास ऐड करेंगे वो डबल कोट्स में होनी चाहिए। मैंने इसको सेव कर लिया, क्लिक। सो आप देख सकते हैं कैसे मेरे बॉर्डर्स क्रिएट हो गए। ये था कि कैसे हम सिंगल क्लास को ऐड कर सकते हैं। अब वही अगर मुझे मल्टीपल क्लासेस को ऐड करना हो तो क्या करेंगे, मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ।
और इसको हम कमेंट कर लेंगे। अब यहाँ पे बॉर्डर्स के साथ मुझे बीजी क्लास भी ऐड करनी है तो मैं स्पेस देके अपनी क्लास का नाम लिख दूंगी, क्लिक। सो आप देख सकते हैं बॉर्डर्स के साथ मेरा बैकग्राउंड कलर भी विजिबल है। इस तरीके से आप मल्टीपल क्लासेस भी ऐड कर सकते हैं स्पेस देके। अब हम देखेंगे कि कैसे हम क्लास को ऐड कर सकते हैं यूजिंग फंक्शन। फंक्शन मेथड हम तब यूज करते हैं जब हमारी जो क्लासेस हैं उनके नाम सेम हो लेकिन सीरियल ऑर्डर डिफरेंट हो। जैसे पेयर ज़ीरो, पेयर वन, इनके नाम सेम है, सिर्फ नंबर्स अलग हैं। सो, यहाँ पे मैं एक एग्जांपल देके दिखाती हूँ आपको। मैंने लिखा p dot add class और इसके विदिन हम एक फंक्शन ओपन करेंगे जिसके अंदर मेरा एक वेरिएबल होगा n। n क्या रिप्रेजेंट करेगा? इन सीरियल नंबर्स को। मैंने इस फंक्शन को ओपन कर लिया और रिटर्न क्या करवाएंगे? हमारी क्लास का नाम, जिसको हम डबल कोट्स के विदिन लिखेंगे पेयर अंडरस्कोर कंकैटिनेशन एन, क्योंकि हमारा एन वेरी करेगा इसलिए हम उसको प्लस करके लिखेंगे। मैंने इसको सेव कर लिया। अब जैसे ही मैं क्लिक करूंगी आप देख सकते हैं मेरे दोनों क्लासेस ऐड हो गए। पेयर जीरो क्लास क्या कहती थी? कलर देना टेक्स्ट को, और दूसरा फॉन्ट साइज को इंक्रीज करना। सो, इस तरीके से आप सिंगल क्लासेस, मल्टीपल क्लासेस या फिर फंक्शंस का यूज करके किसी भी क्लास को ऐड कर सकते हैं। अब आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट मेथड की ओर, that is remove class method. इस मेथड में भी मैं सेम एग्जांपल लूंगी, लेकिन यहाँ पे एक बटन क्रिएट कर लेते हैं Remove नाम से। इसको मैं आईडी बी टू दे देती हूँ। इन सभी को हम डिलीट कर देते हैं। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई भी एक क्लास को ऐड करके दिखाएंगे, बाद में फिर देखते हैं कि कैसे हम उसको Remove कर सकते हैं। मैंने जैसे एक नॉर्मल एग्जांपल ली है, इसमें मैं बॉर्डर्स क्लास को ऐड कर रही हूँ। मेरी क्लास ऐड हो चुकी है। अब हमें देखना है कि कैसे मैं सेकंड बटन क्लिक करके इस क्लास को Remove कर सकती हूँ। तो यहाँ पे मैं आईडी दूंगी सेकंड बटन की, डॉट क्लिक।
फंक्शन ओपन किया और हमें रिमूव करना है पैराग्राफ से, तो p dot remove class. अब जिस क्लास को आपने रिमूव करना है आप उसका नाम देंगे और मैंने इसको सेव कर लिया। पहले ऐड किया, फिर बाद में रिमूव पे क्लिक करने से आप देख सकते हैं जो मैंने क्लास ऐड की थी वो क्लास रिमूव हो गई। ये था कि कैसे हम सिंगल क्लास को रिमूव कर सकते हैं। अब वही अगर आपको मल्टीपल क्लासेस रिमूव करनी है तो वो भी पॉसिबल है। तो मैं दोनों जगह मैंने इसको ऐड किया एंड then remove. ये बहुत इजी है। इसमें एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि अगर आप रिमूव क्लास में कोई भी पैरामीटर नहीं देते तो बाय डिफ़ॉल्ट जितने भी आपकी क्लासेस ऐड की गई हैं वो सब रिमूव हो जाएंगी। जैसे मैं आपको करके दिखाती हूँ, जैसे ये क्लासेस ऐड की गई हैं, अब रिमूव करने पे जो भी क्लासेस थी सब रिमूव हो गई। इस तरीके से आप बिना कोई पैरामीटर दिए भी अपनी क्लासेस को रिमूव कर सकते हैं। अब अगर मुझे एक पर्टिकुलर इंडेक्स पे किसी क्लास को रिमूव करना है तब हम कैसे करेंगे? तब हम यूज़ करेंगे फंक्शंस का। सो, मैं क्या करूँगी, अब ऐड क्लास के थ्रू एक फंक्शन डिफाइन करूँगी, जैसे हमने अभी किया था। एन एक वेरिएबल लिया और रिटर्न करवाएंगे हमारी क्लास को। सो, ये मेरी क्लासेस ऐड हो चुकी हैं। अब मुझे एक सिर्फ इसी इंडेक्स के जीरो इंडेक्स पे जो पैराग्राफ है उसकी क्लासेस को रिमूव करना है। सो, यहाँ पे मैं फंक्शन ओपन करूंगी और इफ के अंदर इफ के अंदर कंडीशन दूंगी कि अगर मेरी एन की वैल्यू ज़ीरो है तो क्या रिटर्न करवाए मेरी क्लास का नाम। सो, यहाँ पे डबल कोट्स के अंदर पेयर ज़ीरो, इसको हम ब्रैकेट्स के अंदर डालेंगे। अब एल्स में अगर हमारी एन की वैल्यू वन हुई तो क्या रिटर्न करवाए वो, रिटर्न that string. मैंने इसको सेव कर लिया। सबसे पहले मैंने ऐड पे क्लिक किया और मेरी क्लासेस को ऐड कर दिया। रिमूव करने पे आप देख सकते हैं कि पहले इंडेक्स पे जो क्लास मैंने लगाई हुई थी कलर की, वो रिमूव हो चुकी है। अब वही मान लीजिए मैंने एन की जगह वन कर दिया, तो ऐड एंड Remove. सो इस तरीके से आप फंक्शन का यूज़ करके किसी भी इंडेक्स पे किसी भी क्लास को Remove करवा सकते हैं। अब हम एक एग्जांपल करके देखते हैं जहाँ पे हम एक क्लास को चेंज करेंगे। मान लीजिए बाय डिफ़ॉल्ट जो मेरा पहला पी एलिमेंट है उसको मैंने क्लास दी हुई है बॉर्डर्स। बाय डिफ़ॉल्ट ये क्लास मैंने उसको प्रोवाइड कर दी। अब मुझे क्या करना है कि इस क्लास को चेंज करके मुझे इसका बैकग्राउंड कलर सेट करना है, मतलब बॉर्डर्स क्लास की जगह मुझे बीजी क्लास सेट करनी है। तो उसके लिए हम दोनों मेथड्स का यूज़ करके इस टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं। मैं इसको Remove करती हूँ। पी एलिमेंट डॉट, सबसे पहले हम इस क्लास को Remove करेंगे, बॉर्डर्स क्लास जो लगी हुई है, डॉट ऐड क्लास। कौन सी क्लास ऐड करनी है आपको? बीजी। सेव। सो जैसे ही मैं इस बटन को क्लिक करूंगी, मेरी जो क्लास थी वो किसमें कन्वर्ट होगी? बैकग्राउंड कलर में। लेकिन आप देख सकते हैं कि सेकंड पैराग्राफ में भी मेरी ये क्लास ऐड हो गई, लेकिन मैं तो सिर्फ फर्स्ट पैराग्राफ के लिए चाहती थी। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे अपना सिलेक्टर चेंज कर देंगे और कॉलन डाल के लिख देंगे फर्स्ट, मतलब जो भी पी एलिमेंट का फर्स्ट एलिमेंट है उसके ऊपर ये सारी प्रॉपर्टीज लगे। तो मैंने ऐड किया और यहाँ पे देखिए मेरे फर्स्ट पैराग्राफ के ऊपर ये सारी प्रॉपर्टीज अप्लाई होगी। अब हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट मेथड के बारे में, that is toggle method. ये क्लास बहुत ही इजी क्लास है, इसमें बस हमें एक बटन की ज़रूरत होगी। सो, यहाँ पे हम Remove बटन को Remove कर देते हैं, टॉगल। अब हमें जो भी क्लास ऐड करनी है उसको साथ के साथ हम Remove भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पी एलिमेंट के ऊपर टॉगल मेथड अप्लाई किया और बॉर्डर्स क्लास डाल दी, इसको सेव किया। अब जैसे ही मैं क्लिक करूंगी बॉर्डर्स ऐड हो गए, फिर से क्लिक करने पे बॉर्डर्स Remove हो गए। सो, इस तरीके से आप टॉगल क्लास का यूज़ कर सकते हैं ऐड और Remove दोनों करने के लिए। Hey guys, welcome to coding gyaan. आज की वीडियो में हम सीखेंगे jQuery dimensions के बारे में। इस टॉपिक में मैं कुछ टर्म्स का यूज़ करूंगी, that is margin, border and padding. इन तीनों के बारे में पहले जानते हैं कि इन तीनों का मतलब क्या है। यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे स्टाइलिंग के अंदर मैंने इन तीनों को यूज़ किया है, इनकी कुछ वैल्यू सेट की है। सो, यहाँ पे पहले मैं इस पेज को इंस्पेक्ट करूंगी।
इंस्पेक्ट करने के बाद आपका यहाँ पे एक देव टूल्स ओपन होगा। यहाँ पे इस इमेज की हेल्प से मैं आपको समझाऊंगी कि मार्जिन, बॉर्डर और पैडिंग में क्या डिफरेंस है। सो, सबसे पहले यहाँ पे एक एलिमेंट है जिसकी सराउंडिंग में मैंने ये तीनों टर्म्स का यूज़ किया है। ये एलिमेंट क्या है? यहाँ पे इस केस में एक हेडिंग और इमेज इसमें इंसर्टेड है। सो, ये मेरा एक एलिमेंट हुआ। इस एलिमेंट के सराउंडिंग में आपको कुछ स्पेस नजर आ रही होगी। इस स्पेस को हम कहते हैं पैडिंग। ये जो पैडिंग है ये बॉर्डर और हमारे कंटेंट के बीच वाला रीजन होता है। सो, अगर आपसे कोई पूछे कि पैडिंग क्या है, सो आप सिंपली ये बोलिए कि बॉर्डर और कंटेंट के बीच वाला रीजन को हम पैडिंग कहते हैं। और रही बात मार्जिन की, मार्जिन हमारे बॉर्डर के बाहर वाला रीजन होता है। ये ऑरेंज कलर आप देख रहे हैं, ये मेरा मार्जिन है। मैंने इसको 15 पिक्सल वैल्यू सेट की है। सो I guess आपको तीनों का मतलब समझ आ गया होगा। अब अब चलिए बढ़ते हैं हमारे मेन पार्ट की तरफ। इस टॉपिक में, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम किसी भी एलिमेंट की हाइट और विड्थ या फिर इनर हाइट, आउटर हाइट और outer height with true value कैसे हम डिस्प्ले करवा सकते हैं हमारी स्क्रीन के ऊपर। सो, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि किसी भी एलिमेंट की हाइट और विड्थ कैसे डिस्प्ले करवाते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक इमेज ली है, इमेज को कुछ पैडिंग दी है, बॉर्डर दिया है और कुछ मार्जिन सेट किया है। इनकी वैल्यूज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्टाइलिंग के अंदर। और नीचे एक बटन है जिसको क्लिक करने पे हम हाइट और विड्थ की वैल्यू डिस्प्ले करवाएंगे। सो jQuery के कोड की तरफ बढ़ते हैं। अब सबसे पहले मैं अपना बटन क्लिक करूंगी, फंक्शन ओपन होगा। इस फंक्शन के अंदर जैसे कि हमने यहाँ पे एक टेक्स्ट प्रिंट करवाना है तो मैं एक वेरिएबल लूंगी, टेक्स्ट इज इक्वल टू कोई भी स्ट्रिंग। यहाँ पे ब्रैकेट आएगी। अब टेक्स्ट के अंदर हमें क्या-क्या प्रिंट करवाना है, हम लिखेंगे विड्थ स्पेस, ये आप कोई भी स्ट्रिंग दे सकते हैं कि width of the image is, कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रिंग के अंदर। कंकैटिनेशन, उस एलिमेंट का नाम लिखेंगे, जैसे यहाँ पे मेरा सिलेक्टर इमेज है, मुझे इमेज की विड्थ प्रिंट करवानी है तो इमेज डॉट विड्थ।
अब नेक्स्ट स्टेप है हमारा इसको प्रिंट करवाना। तो मैंने बॉडी के अंदर एक डिव लिया है, एक एम्प्टी डिव, जिसके अंदर मेरी ये वैल्यू टेक्स्ट की वैल्यू प्रिंट होगी। सो, मैं यहाँ पे सिलेक्टर लूंगी div dot H T M L. H T M L method का हम यूज़ करेंगे और टेक्स्ट हमारा प्रिंट होगा। सो, यहाँ पे ध्यान से देखिए, जैसे मैंने क्लिक किया मेरी इस इमेज के विड्थ यहाँ पे प्रिंट हो गई। इमेज के अंदर भी आप देख सकते हैं मैंने इसको विड्थ 500 पिक्सल्स दी थी और वही वैल्यू यहाँ पे प्रिंट हो रही है। अब अगर आपने हाइट डिस्प्ले करवानी है सो इसको मैं कॉपी कर लेती हूँ। अब जैसे कि हमें हाइट भी चाहिए तो यहाँ पे मैं कंकैटिनेशन का सिंबल यूज़ करूँगी। विड्थ की जगह हाइट, मैंने इसको सेव कर लिया। अब जैसे ही मैं बटन को क्लिक करूँगी आप देख सकते हैं मेरी विड्थ और हाइट इमेज की दोनों यहाँ पे प्रिंट हो रही हैं। इस तरीके से हम किसी भी एलिमेंट की विड्थ और हाइट प्रिंट करवा सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट पार्ट है कि कैसे हम इनर विड्थ और इनर हाइट डिस्प्ले करवाएंगे। तो उसमें पैडिंग भी इंक्लूडेड होती है। जैसे कि अभी मैंने आपको विड्थ और हाइट डिस्प्ले करना सिखाया तो इसमें पैडिंग, बॉर्डर और मार्जिन एक्सक्लूडेड थे। अब अगर यहाँ पे मैं इनर विड्थ लिख दूं और इनर हाइट, मैंने इसको सेव किया, क्लिक, सो आप देख सकते हैं इसमें मेरी पैडिंग भी ऐड हुई है। कहाँ मेरी पहले वैल्यू विड्थ की 500 थी, अब 540 हो चुकी है, क्योंकि दोनों तरफ से जो हमारी विड्थ है दोनों तरफ से 20-20 पिक्सल्स ऐड हो गए हैं। सेम तरीके से आप हाइट में भी डिफरेंस देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे आउटर विड्थ के बारे में। अब इनर की जगह मैं लिखूंगी आउटर, मैंने क्लिक किया, सो अब मेरी वैल्यू और बढ़ गई, क्योंकि आउटर हाइट और आउटर विड्थ में पैडिंग और बॉर्डर दोनों इंक्लूडेड होते हैं। अब जैसे कि आपने देखा पैडिंग में 540 वैल्यू आई थी, मैंने बॉर्डर कितना दिया है 5 पिक्सल्स, तो दोनों तरफ से 5 5 पिक्सल्स ऐड होके 10 पिक्सल्स ऐड हो गए हैं। सो जब भी आप आउटर विड्थ या फिर आउटर हाइट लिखेंगे तो ध्यान रखिए उसमें पैडिंग के साथ आपके बॉर्डर की विड्थ भी इंक्लूड होगी। सो ये था आउटर विड्थ के बारे में।
अब हमारा जो नेक्स्ट मेथड है उसमें हम मार्जिन को भी इंक्लूड करेंगे। तो आउटर विड्थ में हमने देखा कि पैडिंग और बॉर्डर सिर्फ दोनों ये इंक्लूड हो रहे थे। अब अगर आउटर विड्थ में मैं यहाँ पे ट्रू लिख दूँ और आउटर हाइट में भी ट्रू लिख दूँ तो आप नोटिस करेंगे कि मार्जिन भी इंक्लूड हो रहा है। सो आप देख सकते हैं मार्जिन मैंने 70 पिक्सल सेट किया था तो दोनों तरफ से 140 पिक्सल्स ऐड हो गया है। इस तरीके से आप मार्जिन को भी इंक्लूड कर सकते हैं यूजिंग ट्रू वैल्यू। अब यहाँ पे अगर आप फॉल्स लिखें तो ये बिल्कुल वैसे ही बिहेव करेगा जैसे नॉर्मल आउटर विड्थ बिहेव करता है।
सो, हमने आज Dimensions के कुछ मेथड सीखे जिनको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन्हीं एक मेथड को हम यूज़ करके एक एग्जांपल करके देखते हैं जिसकी हेल्प से हम इस इमेज को रीसाइज करेंगे। सो, मैं इसको Remove कर देती हूँ और सिलेक्टर यूज़ करूँगी इमेज डॉट विड्थ, विड्थ मैं इसको अब 600 दे देती हूँ, डॉट हाइट, हाइट के अंदर वैल्यू 400 एंड सेव इट। अब जैसे ही मैंने क्लिक किया आप देख सकते हैं मेरी इमेज की वैल्यू इंक्रीज हो गई। सो, इस तरीके से आप कोई भी वैल्यू सेट करके अपनी इमेज की वैल्यू को रीसाइज कर सकते हैं।
So that was all about jQuery dimensions. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.